Lok Sabha चुनाव के बाद अब सरकार गठन की तैयारियां तेजी से शुरू हो गई हैं। NDA ने सर्वसम्मति से narendra modi को अपना नेता चुन लिया है। जानकारी के मुताबिक bjp के नेतृत्व वाले NDA के सहयोगी दल सात जून को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात करने वाले हैं, जहां narendra modi के नेतृत्व में सरकार बनाने का दावा पेश किया जाएगा। अगर ऐसा होता है तो जवाहरलाल नेहरू के बाद तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने वाले narendra modi पहले नेता होंगे। बताया जा रहा है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और तेलुगु देशम पार्टी के प्रमुख चंद्रबाबू नायडू चाहते हैं कि narendra modi सरकार गठन की प्रक्रिया पर तेजी से काम करें। NDA की बुधवार को बैठक हुई। बैठक में सरकार बनाने पर चर्चा हुई। कहा जा रहा है कि इसमें इस बात पर भी चर्चा की गई कि NDA के सहयोगी दलों को कौन से मंत्रालय सौंपे जाने हैं। खबर है कि टीडीपी और जेडीयू ने गृह, रक्षा, वित्त, रेल जैसे बड़े मंत्रालयों की मांग रख दी है। वहीं NDA की बैठक के दौरान नीतीश कुमार ने कार्यवाहक पीएम narendra modi को कहा, जल्दी कीजिए, सरकार बनाने में देरी नहीं होनी चाहिए, हमें ऐसा जल्द से जल्द करना चाहिए। उनके इस बयान से bjp खुश हो गई, क्योंकि ये उनके NDA से बाहर नहीं जाने का बड़ा सबूत है। बैठक में NDA के सहयोगियों ने सर्वसम्मति से narendra modi को अपना नेता चुना। NDA के इक्कीस सदस्यों द्वारा साइन किए गए प्रस्ताव में कहा गया, हमने सर्वसम्मति से narendra modi को अपना नेता चुना है। बैठक में narendra modi, गृह मंत्री अमित शाह, टीडीपी प्रमुख चंद्रबाबू नायडू, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और जेडीयू नेता लल्लन सिंह और संजय झा शामिल थे। NDA की मीटिंग में सभी की निगाहें जेडीयू के नीतीश कुमार और टीडीपी के चंद्रबाबू नायडू पर थीं। दरअसल टीडीपी ने आंध्र प्रदेश की पच्चीस लोकसभा सीटों में से सोलह सीटें जीती, जबकि जेडीयू ने बिहार की चालीस में से बारह सीटें जीती। bjp इस बार केवल दो सौ चालीस लोकसभा सीटों पर जीत के साथ बहुमत से भी पीछे रह गई। सहयोगियों की मदद से NDA ने दो सौ तिरानवे सीटें हासिल की हैं और बहुमत के आंकड़े को पार किया है। फिलहाल देश में अब एक बार फिर से NDA सरकार बनने में सिर्फ दो दिन बचे हैं। आठ जून को केंद्र की नई सरकार का शपथ ग्रहण समारोह दिल्ली में आयोजित होगा। pm modi एक बार फिर पीएम बनने जा रहे हैं। मोदी सरकार तीन पॉइंट ज़ीरो के लिए तैयारियां शुरू हो गई हैं। इसे ऐतिहासिक माना जा रहा है। बता दें, आज़ादी के बाद से ये दूसरी बार है जब किसी गठबंधन को तीसरी बार जनादेश मिला है।